पश्चात win इत्राइं के अंतर के ताज हम template के कावशी धान कोड़ने करेंगे और यह हमनिनमनेबिंदों का दार्वर हम PLATO के कावशी धान कोड़नेंके nurture प्लेटो युनान के महान दार्शनी कर विचारक हुए हैं, उनका शमयकाल है, उनका जीवनकाल है 427 इसापुरो से 347 इसापुरो तक निम्न बिंदों के अधार पर हम इस विशय का अध्यान करेंगे प्रस्तावना, फिर प्लेटो का अनुकरण सिधान्त यां कावे शत्य प्लेटो की द्रिष्ट में कावे और नाटक का प्रभाव, कावे रचना की प्रक्रिया प्लेटो के अन्सार कावे की रचना प्रक्रिया किस प्रकार की होती है प्लेटों के अंसार कावे का प्रयोजन क्या है? कावे के लिखने का उद्देश क्या है? कावे का विशय क्या होना चाहिए? कावे की शक्ति, काव यहे तु किन साधनों के द्वारा किन कारणों से हम कावे लिखते हैं कावे के प्रमुख भेद, कावे की शैली और भाशा, समी च्छक के गुड, कलाश शिल्प का ग्यान, और निश्कर्स की प्लेटो का क्या योगदान है, प्लेटो के कावे सिधान के क्या गुड है और क्या दोश है नमस्कार, मैं भूपंद्रपणने हिंदी चैनल में आप सबका हर्दिक स्वाकत करता हूँ, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ एक बेल आइकन को दबारा ना पुलें, त करन तो पास्चात आलोचना में ब्यवस्थित रूप से सिधान्तों का सरो प्रतम प्रतिपादन प्लेटों द्वराही हुआ। पहले ही कुछ फुटकर आलोचना के सिधान्तों के दर्शन हो। किन्तु उनका कोई सारगर्भित और व्यवस्थित रूप हमें देखने को नहीं मिलता। प्लेटों के पहले भी कई बहुत सारे विचारा कोई थे दार्शनी कोई थे जिनका यहां पर उलेक किया गया है। उन्होंने भी थोड़ा बहुत अपनी सिधान्त दिये थे कावे के समन्द में नाटक के समन्द में। खिंत उए उन्हें ब्यवस्थित रूप नहीं दे पाए और ब्यवस्थित रूप से पास्च्यात अर्था युनानी आलोचना का जो शुभारम हुआ वह प्लेटों के द्वारा हुआ। एक ब्यवस्तित शास्त्र के रूप में पाष्चात या साहितय लोचन की पहली जलक प्लेटो जिणका जीवन का 427 ईसापुरो से 347 ईसापुरो तक है इनके आन नामक निक ग्रंथ में देखने को मिलती है इसमें पाष्चात या साहितय लोचन वेस्टर्न क्रिटिसिजम की पहली जहलक प्लेटो के यह और नमक समाद गरंथे में देखने को मिलती है इनका मूल नाम अरिस्तोकलीस था युराणी नाम क्या था इनका अरिस्तोकलीस लेकिन इनके गुरू इनके गुरू कौन थे सुकराथ इनके ज़ो गुरू है यह हैं इनके गुरू सुकराथ ने इनके प्लाटोन नाम दिया आज हम इनके अर्वी-फार्सी में अफलातून और अंग्रिजी में प्लेटो के नाम से जानते हैं अर्बी फार्सी में इनको अफ्लातून कहा जाता है और अंग्रजी में इने प्लेटो कहा जाता है यह सब नाम आप द्यान व्याद रखे और इनके गुरु का नाम था सुकरात प्लेटो कि महत्पूनर रचनाय ये इनके महत्पून गरंत है प्लेटो प्रत्यवादी या आत्मवादी दार्सक्री अधार्ष वादी इनके जो विचार थे आधर्श्वादी थे ये आधर्ट रचनत प्रत्यवादी या आत्मवादी इसका अर्थाता है आदर्शवादी कला के मुल्य के संदर में प्लेटों का द्रिष्टिकॉन उपयोगिता वादी और नतिकता वादी था कला के सम्मद में उनका मानना था कि कला क्या होने चाहिए उपयोगी होने चाहिए समाज के लिए उपयोगी होने चाहिए और नतिकता होने चाहिए उसमें सत्य होना चाहिए सत्यम शीवम और सुंद्रम यह इनका मूल उद्धे से था कि कोई भी कला समाज के लिए उपयोगी हो और नैतिक रुप से सही हो मतलब उसमें सत्यम शीवम और सुंद्रम तीनों का समर्भा होना चाहिए उसके लिए उनने ने मापदन इस्थापीतिया हुआ था कि कला ऐसी होनी चाहिए प्लेटो का जो दर्सन है जो उनके फिलासफी है उसमें पांच वीश्यों का निरुपड है पांच प्रमुक वीश्यों है जिसका उनके दर्सन में महत्रपोण इस्थान है पहला और राजी स्थापना करना चाह रही थे। प्रत्य सिधान्य आ expectation of idea ऩडरे वीचार आत्मा की अमरत सिद्धी आत्मा कैसे अम्रत अप्राप्त कर सकती है। श्रिष्टि शास्थ और ज्यान मिमान यह जो पांच विशे हैं जो उनके दर्शन के केंद्र में हैं इन पांच विश्यों को उन्होंने अपने दर्शन में प्रमुकिस्थान दिया है प्लेटो के समय तक युनानी जीवन के राजनीतिक तथा साहितिक सभी छेत्र में अराजकता फैल गई थी जो प्लेटों का समय था वो कैसा था युनानी जीवन के राजनीतिक, समाजिक तता साहितिक सभी शेत्रों में अराजिक्ता फैल गई थी और उसके सांस्कृतिक वैभाव का वेग से विक्टन प्रारम हो गया था पतन का दोर था चाहे राजनीति हो चाहे समाज हो चाहे साहिति हो सभी शेत्र में अराजिक्ता का वातरों था पतन का दोर शुरू हो गया था प्रजापुत तंत्र के नाम पर राच्चत तक कुछ अदूर दर्सित वार्थी लोगों के हाथ में थी ऐसी इस्थिती में प्लेटों के विचार धरों ने युनान की संस्कृतिक उत्थान में अपना अत्यन तमाहत पूर्ण और शक्तिसाली योग दान दिया मतलब जब युनान जो है पतन के कगार तक पहुँच गया था उसका पतन होने ही वाला था उस इस्थिती में प्लेटों के विचार धरों ने उनकी सांस्कृतिक उत्थान में अत्यन तमाहत पूर्ण भूमिका का निर्भन किया प्लेटों ने सरवप्रतम साहित्य विश्यक मौलिक सिधानतों का प्रतिपादन किया और इस प्रकार पश्चि में समिच्छा शास्त्र की नियु पड़ी प्लेटों के गुरू का नाम है सुक्राथ प्लेटों के गुरु सुकरात ने साहित्य लोचन के शेत्र में नहीं उद्भावनाएं प्रसूत नहीं की थी इन्हेंने कोई नियम करण कोई नया सिधान्त नहीं दिया था इनके गुरु ने उन्हेंने कोई ग्रंत भी नहीं लिखा और न कभी अध्यापन किया न तो उन्हेंने कोई किताबे लिखी न कहीं हो पढ़ाते थे, उनके रहांसान और तरीके जो थे रूड़ी वादी थे, सुकरात बुद्धी तथा तरख के अतरीक किसी भी बायसत्ता का आदेश मानने को तयार ना थे, उनकी विचार सर्णी में भावना का इस्थान नहीं थ मतब जो उनकी बुद्धी और तरख की कसावटी पर जो बाते खरी उतरती थी, उन्हीं को मानते थे, और फिलिंग्स और इमोशन्स और भावना का उनके जीवन में कोई स्थान नहीं था, मतब हर चीजों को आपने बुद्धी और तरख की कसावटी पर कसते थे पले, तब उस पर विश्वास करते थे यनि कि हमारे बड़े बुजर्ग जो कह रहे हैं तो हमेशा सही हो कि हमारे पिता ने हमें कोई बात कही है हमको उसको मानना ही है उनका मानना या था कि हमारे बड़े हैं वो कह रहे हैं सिर्फ इसलिए हमको मानना यासा नही है पहले वह उन चीजों को अपने बड़े बुजुर्गों के आदेशों को अपने माता-पिता के आदेशों को पहले वे बुद्ध और तर्ख की कसोटी पर कसते थे जब वो अखरा उतरता था तब ही उसको मानते थे भावना या इमोशन का उनके जीवन में कोई स्थान नहीं था वे आत्म दीपो भ विशाय में अपने विचार प्रकट किये प्लेटो पर सुकरात का गंभी प्रफाव पड़ा जो सबसे मिधावी शात्र था वह प्लेटो था और इसलिए प्लेटो ने कला के समद्ध में कविता के समद्ध में नाटक के समद्ध में अपने विचार विचारत व्यक्त किया औ और उनके जीवन में सुकरात जो उनके गुरु है उनका बहुत ही महत्पून प्रभाव पड़ा। प्लेटों की भव्या उदात शैली बताती है कि वे मूल तक कभी थे। उन्होंने अपने जीवन में अपना जो जीवन के प्रारंबिक समय में उन्होंने कविताओं लिखी अपने उनके लेखकी जीवन का प्रारंब हुआ भी नाटकों और कविताओं की रचना से लेकिन सुक्रात के प्रभा में आने पर उन्होंने ललित कलाओं को नश्ट कर दिय वे कविता भी लिखते थे, जब राइटर बने लेकर बने, तो शुरवात में कविता भी लिखते थे नाटब भी लिखते थे, लेकिन जब वे सुकर अपने गुरू क संपरक में आये तब उन्हेंने,"टम अपने सभी लली दख zrobi लाओं को कर्दिया, सब लीको निश्ट कर दि मतलब उनकी जो द्रिष्टी थी वह दार्षनिक द्रिष्टी थी उनमें कोई संदर ये बोध नहीं था वह भी सभी चीजों को तरक और बुद्धी और उप्योगितावात की नितिकतावात की कसावटी से देखते थे इसलिए प्लेटो काव्य और नाटक के प्रति नियाय नह ा प्लेटो के अनसार कावय मनूष की वासना को उत्तेजित कर उसे भीवएखीन बनाता है। मतलब जो कविता है मरुष की वासना को उत्तेजित करता है, काम भावना जागरत करता है। प्लेटो ने संभतात अत्कालिन साहित को देखकर ही अपना यह मत व्यक्त किया था। प्लेटो के समय में युनान में जिसे ग्रीज भी काड़ाता है, वहाँ पे जो कविताय लिखी जा रहे थी, वो काम भावना को दिप्त करती थी, वासना को जगाती थी। शायद इसी को देखकर प्लेटो ने यह विचार प्रगट किया, उन्होंने अपने समकालिन साहित को देखकर संभता यह विचार वेक्त किया था। साहित्य और कला का ततकली रूप सहयोग नकर उस्ष्रिंखलता मातर फैला रहा था, अता उसने साहित्य और कला की गोर निंदा करनी प्रारम कर दी। उनके जो समकाली ने कभी हुए है, होमर बहुत ही महान कभीते, ODC करके इनकी बहुत ही प्रमुकरजना है, अपनी रिपब्लीक के तीसरे भाग में वह होमर को परलोग की अंधकार में इस्थिती का चित्रण करने के लिए दो सीठ हराता है, होमर ने अपनी कभीता में जो परलोग है, संभवतावा नर्क हो सकता है, उसकी जो अंधकार में इस्थिती का उन्होंने चित्रण किया था, इसके लिए वह उन्हें दो सीठ हराते हैं, उनके अनुसार ऐसे साहिते पर कड़ा प्रतिबन लगाना आउश्यत है, प्लेटो, होमर दरावर्णित कतिपे घटनाओं की घोर निंदा करते हुए, उसे समायर में चारित्रिक दुर्बलता फैलाने का भागी ठहराता है, ऐसा साहिते समायर में अनित्ता फैलाकर मनुष्यों की इंद्रियों का दास बना देता है, हाला कि वो होमर के प्रशन सक्त और समाज में अनैतिकता फैला देता है, इसलिए इनका विरूत करना आउशिक है, प्लेटो की मुखिचिता है, आदर से सराज में उनकी उप्योगता, कावे और कला के समद में उनका दिश्चिकोंडिया है कि आदर से गंड़ा राज्य में क्या उनकी उपयोगिता है क्या उनका यूज है इस उपयोगिता के निड़े कने के क्रम में उन्होंने कला की परिभाशा कलाव में कावे का इस्थान, कावे का स्वरूप, कावे की प्रेड़ना, कावे के विशय, कावे के रूप, कावे के भावात्मक्रभाव, कावे और सत्य, कावे और जिवन का संबन्द, आधी अनेक वीसियों का इस पर्सकिया जब उन्होंने कावे की अरचना उपयोगितावाद के दिश्चिकोंट से करना शुरू किया तो इन वीचियों पर भी उन्होंने विचार किया इस सूची की परिवयाप्तिय फ्हलाओ एक विच्तित कावे सिध्धान के पुनर निर्मान के संहाणा की और निश्चीत रुप से संगेट करती आए भले ही प्लेटों के समदों में किसी निष्षित क्रम का निर्वार ना गुआ हूँ. हालाकि ये जो कावे जो सिध्धान्त हैं कावे और नाटा के प्लेटों के इसके लिए उन्हेंने कोई पर्टिकुलर किताब नहीं लिखिये लेकिन उन्हें ने जो भी किताबे लिखी उनमें इन सिध्धानतों का वर्णन किया गया है यद्धे पुण में क्या नहीं है मीमेसी आर्थात अनुक्रान शब्द का प्रयोग दो संदर्वों में किया है निमेसी के एक युनानी शब्द है जिसका अर्थ होता है अनुकरण प्रेटो ने इसका प्रयोग दो संदर्वों में किया है कैसे किया है यह इंका अनुकरण सी धानत है इसको ध्यान से समझेगा प्रत्य मतलब आइडिया या विचार जगत और द्रिस्यमान जगत के बीच संबंद की ब्याक्या के लिए प्रत्य जए मद्या विचार क्या होते हैं जो विचार होते हैं उन्हें कहते हैं प्रत्य या विचार जगत और द्रिस्यमान जगत मतलब जो हमारा संसार है जिसमें हम जीवन यापन कर रहा है जो हमारे इर्दिकर्द हम जो देखते हैं तो इन दोनों के बीच में क्या संबंद है विचार में और जो हमारा इर्दिकर्दो जो हमारा जो द्रिश्यमान जगत है जो हमारा संसार है उसमें क्या संबंद है और दूसरा वास्त्विक जगत और कला जगत के भी संबंद निरपड के लिए जो हमारा वास्त्विक जगत है जिसमें हम रहते हैं और कला जगत इन दोनों के बीच क्या संबन है तात्विक द्रिष्टी से यह प्रश्ण सत्य और असत्य का है और नेतिक द्रिष्टी से शुभर अशुभ का है यदि हम लाजिकली देखें तो उन्हेंने कि इस बात पर जोड़ दिया कि जो विचार है जो विचार है वही सत्य है और वही नेतिक द्रिष्टी से शुभ है और हमारा जो संसार है वह अशुभ है प्लेटों के प्रत्य सिध्धान के अंसार प्रत्य या विचार ही चरम सत्य है तो प्लेटों के प्रत्य सिध्धान क्या बोलता है कि प्रत्य या विचार या आइडिया जो आइडिया या विचार है जो हमारे दिमाग में रहता है सिर्फ होई चरम सत्य है वह शास्वत और अखंड है तथा इस्वर उसका स्रश्टा है जो कि जो विचार है जो आइडिया है उनका निर्माता कोन है इस्वर है इस्वर ने उसका निर्माण किया है उसका सिजन किया यह वस्तु जगत प्रत्य का अनुकरणд है। संसार और संसार का अनुकरन करता है कला जगत इस प्रकात कला जगत अनुकरन का अनुकरन होने से सत्य से तीन गुड़ा दूर है क्योंकि अनुकरन असत्य होता है प्लेटों को यह मानना है कि जब हम किसी चीज का नकल करते हैं अनुकरन करते हैं तब असत्य होता है विचार का अनुकरन करता है यह हमारा दिरी सिमान जगत तो यह अभी असत्य हो गया और इस दिरी सिमान जगत का अनुकरन करता है कला तो यह कला जगत जो है अनुकरन का अनुकरन करता है इसलिए असत्य से तीन और लिएविभगों नि島 क्या थीङए ङकां Ouaisुट लुकी है इसके जन्मित आता है इल्सक्रीफ के ईशवर लोकों के दिमाग में को आई नाम सुन होता हुआ हैं स्क्राइऑ चैनल के आइड nay स्वुनिस प्रेजर नाम सुनों ऊच्शक्रार किया था टो इस आइडिया के जर्मित आता है भगवान या इस्वर इस आइडिया के अधार पर उन्होंने एरोप्लेन बना दिया इस आइडिया को देखके इन्होंने बना दिया एरोप्लेन सब्सक्राइन यह ऐडिया विचार के जर्मित आता है इसका अनुकरण करके उरिजिनल में ऐरोपलेन बनाया रायद ब्रदर्स नहीं है तो यह भी क्या है यह द्रिस्यमान जगत भी असत्य है और इसको देखकर चोटे बच्चे यो एरोप्लेन बना लिया तो इसका अनुपरण आइडिया या विचार से जर्मादाप इसको इसका अनुपरण करें राइड ब्रॉदरस ने अरुपरें बनाया और इसका अनुपरंड करन करके किसी बच्चे ने एरोप्लेन बना लिये कागज का या फिर किसी चितरकार ने एरोप्लेन का चितर बना दिये तो ये पहला वाला भी असत्या है ये भी अनुकरण है और दूसरा वाला जो है पहले वाले का अनुकरण है पहला वाला ये आनुकरण और ये आनुकरण का अनुकरण है मतलब यह इस तत्य से दुगनादूर है कि तो यही कला जगत है कि एक और उदरण से समझते हैं यह आइडिया ञोंगा को हैपका ओरिजिनल डाकुमेंट यह कोई पेपर ओर प्यार हो गया उस आइडिया को आपने फोटोकापी कर लिया वह उसका पहला अनुकरण हो गया तो प्लेटो ने युनानी सद्ध मिमेशी सर्थात अनुकरण का प्रयोग अपमान जनक कर्थ में किया है उनका कहना है जो अनुकरण हे उनके अनुकरण में मिध्य तत्व रहता है वो असली नहीं रहता परनतों कला कि अनुकरण मैं को भावना का ऐसर मेशी प्लेते बंधों को कर्या है यह इस सिद्धांत से हम सकेए मत हों लेकिन कर चुंब siitä में जो अनुकरण की संभवना है जो इनुकरण मतलब एक आइडिया या विचार उसको जनमें देता है भगवान और उस आइडिया के अधार पर हम उसको कोई सामगरी निर्मीत करते हैं तो वह उसका अनुकरण हो गया जो सुयम्में आसकते हैं, où इस अनुकरण के अधार पर जो कला निर्मीत होती है वह अनुकरण का अनुकरण होने के कारण सत्य से दोगुना दूर है वास्ता में प्लेटो ने अनुकरण में मिथ्य तत्यो कारोप लगा कर कला गत सिजन सीलता की अवहिलना किया मदब उन्होंने जो कला कार की जो सिजन सीलता होती है उसको महत नहीं देते हैं और उसको कहते हैं कि यह अनुकरण है, तो इसने कलागत सिजन सिर्था के अवहिल ना की, उसको अपमानित किया। प्लेटो वास्ता में प्रत्यवादी दार्शनिक हैं, आइडिलिस्ट दार्शनिक हैं, आदर्श वादी हैं, उनके उनसार संसार में प्रत्यक वस्तु का एक नित रूप होता है, जो प्रत्य अर्थात, विचार या धार्णा में ही रहता है, यह रूप इस्वर निर्वित प्रत्य वस्तु का एक आधर्स रूप होता है और इस आईडिया या विचार के जन्मद आता है स्रस्टा कौन है इश्वर है और उसी आईडिया या विचार के आधार पर हम वस्तु का निर्माड करते हैं प्लेटो दारा रिपब्लिक के दस्वे भाग प्लेटो का तरक है कि बढ़ाई द्वारा बनाये गए एक पलंग कुछ किताबों में कुरसी भी मिलता है एक बढ़ाई द्वारा बनाये गए पलंग की कल्पना कीजिए यह पलंग जो की अब तक एक ठोस पदार्त के रूप में हमारे सामने है उसे वाँ बढ़ाई क्यों कर बना सका? उसका आकार कहां से उसके पास आया? अवसे इस बढ़ाई के मन में किसी आदर्स पलंग की कलपना रही होगी इस आदर्स पलंग की कलपना उसे प्रत्य या विचारों के जगत से प्राप्त हुई होगी जैसे कोई बढ़ाई है यदि उसने एक पलंग का निर्माड किया है तो पलंग बनाने का कि पलंग इस टाइप का दिखीगा, इस टाइप का मुझे बनाना है उसकी कलपना कैसे की होगी उसने तो उसकी कलपना उसको किसी आइडिया या विचार से आओगा तो यह आइडिया या विचार के जन्म दाता है इस वर उसके अधार पर बढ़ा ही ने बना दिया पलंग और उस पलंग को देखकर उसका अनुकरन करके कोई कलाकार कोई चितरका देता है तो वही कला जगत है जो सत्य से दोगुना दूर है प्लेटों के अनुसार यह विचारों का जगत ही जहां से समस्त कलपना अत्वा भास प्राप्त होते हैं अकेली वास्तिक सत्ता है तो सभी चीजों की मूल सत्ता क्या है आइडिया या विचार है और इसी आइडिया सत्रा के अभाश का निर्मार करता है तो वास्ता में जो पलंग का आइडिया है वा इसको जर्म not d creation बढ़े में जो बनाया उस्ने शकान करके बनाया तो वह उसकी च्छाया मात्रि आप अभाश मात्र है बढ़ाई द्वारा बनाया गया पलंग इश्वर के मन में विद्धिवान वास्तिक पलंग की छाया मात्र है तो बढ़ाई क्या है बढ़ाई ने वास्ता में पलंग को जन्म नहीं दिया है वह सिर्फ उसने अनुकरण किया है तो वह वास्तिक में जो पलंग है जो इ प्रत्य जगत मतब जो हमारा संसार है जिन चीज़ों को हम देखते हैं वस्तु जगत यथार्त जगत का अनुकरण है, जैसे पलंग का हमने उदया से देखा तो वस्तु जगत जो है ये शर्थर्थ्जिकत का अनुकराड़ हो तो समस्त हर्म एक या का नियुक्त करते हैं जैसे बढ़ा बढ़ाय नने जो पलंग करड़़ Abha कला जगत है मतलब उसका चीत्र हो गया, पलंग का चीत्र हो गया कला जगत, कला जगत वस्तु जगत, वस्तु जगत मतलब जो बढ़ाईने बनाया पलंग, कला जगत वस्तु जगत का अर्थाद अनुकरण का अनुकरण है, कला कार उसका अनुकरता है, इमिटेटर है, तो जो कलाकार जिसने चीत्र बनाया पलंग को देखकर तो उसने पलंग को देखकर उसका अनुकरण किया, मतलब उसने अनुकरण का अनुकरण किया, नकल का नकल किया, फोटोकापी का फोटोकापी किया, यह एक जामपल मैं बता चुका हूँ आपको, फोटोकापी का फोटोकापी क करना है तो कलाकर तीसरे पूजीसन में है पहले में इस्वर्य स्था है दूसरे में जो बढ़ी है और तीसरे में चित्रकार है कलाकर वो तीसरे इस्तान पर यह प्लैट क्या समझते दिर्षयमां संसार जो इंद्रियों द्वारा पहुत आधायँ वास्तिक नहोकर एक घ्रम है वा अन्य वास्तिक सत्ताओं की जो की इश्वर के मन में विद्यमान है अनुकरा नत्वा चाया मात्र है बताद जीस संसार में हम रहते हैं जो हमको दिश्टिगोचर होता है जीस दिरसिमान जगत में है वा वास्तों में क्या है चाया मात्र है एक इश्वर के मन में है और जिस संसार में हम रहते हैं जो द्रिश्यमान जगत है जो हमको द्रिश्टी गोचर होता है वह क्या है ब्रहम है अता प्लेटो समस्त द्रिश्यमान संसार को ब्रहम मानता है उसके द्रिश्टी में विचार रूप जगत है या संसार असत्य है तो इश् सत्विहाय ब्राह्म है तो अब हम फिर बढ़ाई द्वारा बनाये पलंकी और लौट चलें वह पलंग वास्तिक नहोकवार आदर्स पलंकी जो कि इस्वर के मन में अनुकरण मात्र है अतो बढ़ाई के पच्चा चित्रकार आता है सबसे पहले इस्वर आते हैं फिर पलंकी वह बढ़ाई के द्वारा बनाये हुए पलंका अनुकरण है नकल है किन्तों बढ़ाई का पलंक मितवास्तिक पलंकी अनुकृति ही था लेकिन बढ़ाई ने भी जो पलंक बनाया वह भी तो वास्तिक पलंका नकल था अनुकरण था या अनुकृति थी आता चित्रक अनुकृटी की अनुकृती वहागना, वह वास्ती होना तो दूर रही, वास्तिक्ता की अनुक्रिती भी नहीं है, कम सकम बढ़ ही ने तो अनुक्रिती बनाया, लेकिन जो चित्रकार है, वो तो नकल का नकल बनाया, थर्ड गलास बनाया मतलब, तो वह वास्तिक बनाता दूर रही वास्तिक्ता की अनुक्रिती भी नहीं है, वह तो एक ऐसी अनुक् पलेटो ने किया कि प्लेटों कावे का निर्माड का जो निर्माड होता है वह उन्मात की होता है मतलब वह एक अलगी दुनिया में चला जाता है जब वह कवीता लिखता है पगलत जैसे उसने इस्वरी उन्मात को कावे है तो उसी कार किया है कावे का जिन्म कैसे होता है जब कवी उन्मात के उस्ता में चला जाता है समोहन के उस्ता में चला जाता है तभी वह कविता लिख पाता है प्लेटो के अंसार कावे स्रीयन देवी शक्तियों से प्रित होकर करता है कावे देवी को प्लेटो ने मुझेज की संग्या से अभीवित किया है कावे देवी को म्यूज कहते हैं कावे देवी को प्लेटो क्या कहते हैं म्यूज कहते हैं जिसकी प्रेड़ा से कोई कभी कविता की रचना करता है अर्थात कभी कविता करते समय उन्माद या पागलपन की दशा में रहता है वो अपने को किसी देवी शक्ति द्वारा प्रेडित प्रतीत करता है खिंत वह उसमय यह नहीं जानता कि वह क्या कह रहा है अता उसके शब्दों पर ध्यान नहीं दिया जा सकता क्योंकि वहाँ विवेक औरतर का कवनिय अंतर नहीं रहता है जैसे हम हिंदी में जो भारतवाशी हैं जो मासरसती को सभी कला और साहित की देवी मानते हैं म्यूज मानते हैं मासरसती को तो प्लेटों का कहना है जब कोई कवी कविता लिखता है तब वह समोहन की वस्ता में राता है उनमात की वस्ता में राता है पागलपन की वस्ता में र नहीं दिया जा सकता है क्योंकि वाँ विवेक्व तर्क कोई नियांत नहीं है का इस लिए उसको खुदी नहीं पता होता की वाज्टो वास्तों में देवी शक्ति उससे कविता लिखवा लेती है जैसे मासरस होती है इस भावु का वेश का प्रणाम यह होता है कि वह अनेतिकता का प्रचार करने लगता है यही कारण है कि कभी प्रया देवी देवताओं के विशे में भी अनेतिक घटनाओं का वर्णन करने लगते हैं इन देवी देवताओं का चरित्र कुरूर निर्संस और अधम कितित क्या जाता है क्योंकि कभी सम्मोहन की ऐसा चित्रण कर देता है, जो कि निसंस और अधम और प्रूर दिखाई देते हैं, तो वह अनतिक घटनाओ का भी चित्रण करने लगता है, उपरिक्त कारणों से प्लेटो कला को आधर सिराजे से बहिस्कित कर देना चाहता है, वह कला को मिथ्या और अनाचार का प्रचार करत अधम प्रयोग नहीं कर पाता, और इसलिए वह समाईर में मिथ्या और अनाचार कर प्रचार करने लगता है, तो ऐसे कलाकार और ऐसा काईवे कभी भी समाच के लिए कल्याण करी नहीं हो सकता, अता ऐसे कभीयों को ऐसे कलाकारों को राज्य से निश्कासित कर दिया जाना अधर्स राजे से, उनकी एक तीसरी एक अत्यनत मत पून बात या है कि प्लेटों के अनुसार समस्य द्रिसिमान संसार एकन्य वास्तिक संसार का अनुकरण मात्र है, जो हमने उपर उलेक किया है, यह वास्तिक संसार अनेक सत्ताओं, विचारों अत्वा सिध्धानतों का सं मतब जो वास्तिक संसार है उसमें सत्यम, शिवम और सुंदरम की भावना पाई जाती है उससे यह निर्मित है इन्हें प्लेटो आर्किटाइप से था मौलिक सिधान काता है प्लेटो के अंसार मौलिक सिधान क्या है जिसमें सत्यम, शिवम और सुंदरम की कलपना की गई है ज किनी मुल सत्ताओं का अनुकरण है प्लेटों के अंसार सुन्दर की सतंत्र इस्तिति नहीं सुन्दर होने के लिए यह आश्यक है कि वह साथ में सत्य और शीव भी हो बतब प्लेटों का कहना यह है कि कला या पिर कोई रचना के वाल सुन्दर होने से काम नहीं चलेगा कि वह सुन्दर होने के साथ साथ ही वह समाज के लिए कल्यान कारी भी हो और वह सत्य भी हो तब ही वह समाज के लिए उपयोगी हो सकती है नहीं तिक दिश्ची से कोई कला उपयोगी हो सकती है मतलब सुन्दर होने के लिए साथ में उसका सत्य होना भी आउस्यक है, उसका शीव अर्थात कल्यान कारी होना भी आउस्यक है. प्लेटों के कला के प्रती दिश्टिंगोड के हमें दो पक्षे दिखाई पड़ते हैं, कला अपने निक्रिष्ट रूप में मित्या और अनाचार का प्रचार करती है, अत्य है उसका बहिश्कार ही वांचनी है, जो कला निक्रिष्ट कला है, जो अनाचार का, जो गलत बातों का प्रचार करती है, ऐसी कला को क्या करना चाहिए, बहिसकार कर देना चाहिए, और दूसरी कला, मतब जो निक्रिष्ट कला है, घटिया कला है, उसका बहिसकार कर देना चाहिए, और कला अपने उचितम रूप में, मतब सबलाइम रूप में, या बेश्ट रूप में, जो सत् करते हैं वही हमारे लिए उपयोगी है प्लेटों के इस प्रकार कला के संदेरे को दर्शन के सत्य और समाच के कल्यांड से प्रिथक नहीं करता है प्लेटो ईस प्रकार कला के संद्धरे को, दर्षन के सत्य और समायच के कल्यानड से प्रिथक नहीं करताई। सक्ची कला हुई है जिसने सत्य और्थाथ वास्तिक मौलिक सत्था तक पहुँचने का प्रहास है। मद्भाब प्लेटों किस्त प्रकार की कला का विरोध करते हैं जो निक्रीष्ट है जो वर्ड्स है जो समयत्वे अनचार का प्रचार परसार करती हैं चोट गाला हमें उच्छतर-गिवन-मुन्यों के और पर रित करती है जो हमें इस्वर तक पहुचाना चाहती है पर हम सत्य तक पहुचाना चाहती है ऐसी कला को स्वागत करते हैं ऐसी कला का तो दो प्रकार के विचार है इनके प्लेटों के कला सिधान्त का यह दूसरा पक्ष कला को नैतिकता के अनकामनी बना देता है तो यह दो दूसरा पक्ष है यह बताता है कि जो कला है वो नैतिक होनी चाहिए नैतिकता के अनकामनी बना देता कि कला नैतिक भी होनी चाहिए नेतिक जिवन मुल्यों का भी कहा सोना चाहिए साहित्य वही है जो सत्साहित्य हो अनेतवा मिथ्य और अनचार का माध्यम बन जाता है प्लेटों का यह माना है वही साहित्य हमारे लिए उपयोगी और कल्यानर करी हो सकती है जो सत्साहित्य हो जो अच्छा साहित्य हो और यदि वह अच्छा साहित्य नहीं है तो वह किबल मित्या और अनाचार का माध्यम बन जाता है वही साहित्य ग्राह है जो सत्य शीव और सुन्दर को ग्यत्त करी हमारे लिए वही साहित्य उपयोगी है ग्राह ये है जिसे हम ग्रहन करें जिसमें सत्यम, शीवम और सुन्दरम का समनवाय देखने को मिलता है इस प्रकर प्लेटो ने कला को दर्शन और प्रविजन के अधार पर अग्राह मना है कावे का सत्य नेतिक्ता है कावे में नेतिक्ता होनी चाहिए जिसे समाज और व्व्यक्तिक के नेतिक जिवन को बल मिले और उसका उत्थान हो वही सत्य है इसके विप्रिट जो कुछ है वह असत्य है तो उनकी नैतिक्ता वाद या धाना है उसके अनसर आत्मा को पतन के और ले जाने वाली हर कावे वस्तु अग्राय है बता वह कविता या वह कावे जो मनुश्य का पतन करती है पतन के और उन्मुक करती है वह अग्राय उसे ग्रहन नहीं कह जा सकता लेटा लिखता है कि कला की प्रक्रिती अनुकरण आत्मक है अता आसत्य मुलक है कला किसी का अनुकरण करती है नकल करती है अता वह असत्य मुलक है असत्य है छद्म है उसमें असत्य का अंश केवले शुब के रूप में रहता है यदि उसमें थो जाए कविता का सत्य किसमी नहीं थे कि वह शुब का अनुकरन करे कल्यान कारी हो प्लेटों की द्रिष्टी में कावय और नाटक का प्रवाव प्लेटों की सभी या प्रमुक्रीतियों के अध्यान से या इसपश छुड़ आता है कि वह एक ऐसा दार्शनिक था जिसमें न केवल जिवन और सिष्टी के सत्य को पालेने की उतकंठा थी वरन साति उसमें समाज के उत्थान की उतकट आकंशा भी थी मतलब एक ऐसे दार्शनिक हुए प्लेटो जिनका उतदेश केवल समाज का कल्याण ही नहीं था भलकि जीवन के सत्य को भी पालेना वेचाते थे, उसके साथ ही साथ वेचाते थे कि समाज के लिए एक कल्याण कारी भी हो, समाज का उत्थान भी हो अपने प्रसिद्य गंथ रिपब्लिक में उसने समाज उत्थान के सभी संभव सादरों और उसके बाधक तत्यों की बड़ी तत्परता और जागरूता के साथ परिच्छा आयम विवैचना की है वह कावे को सिकार करता है किन्तो सभी कावे को नहीं तो उनका जो प्रसिद्य ग्रंत है रिपब्लिक उन्होंने इस बात का विशेशूत से उलेक किया है कि समाज के उत्थान के लिए कौन सी बातें आउशक हैं और कौन सी वो बातें हैं जो समाज के उत्थान में बाधा डालती हैं इसलिए वे सिर्फ सत साहित्य को बढ़ावा देना चाहते हैं अच्छे साहित्य अच्छे कावे को बढ़ावा देना चाहते हैं और उसे ही स्विकार करते हैं लेकिन सभी प्रकार के कावे को वह स्विकार नहीं करते प्लेटो के समय में जो युनानी साहित था वह वासना प्रधान था कामोत तेजक था और बहुत इमोशनल था भावों को जागरत करने वाला था चाहे अच्ची भावना हो चाहे बूरी भावना हो अता समाजिक हित की द्रिष्टी से उपयोगी सिद्ध नहीं होता था उनके समय में ये वासना प्रधान कामोत तेजक साहित लिखा जाता था इसलिए वास समाज की द्रिष्टी से हित की द्रिष्टी से उपयोगी नहीं था इसलिए फ्लेटो ने कावियों नाटक के समद में कई आपत्यां उठाई हैं तो उनकी क्या क्या आपत्यां है ये भी बहुत महत्पूर्णा है कावियों नाटक के समद में उनके क्या विचारत है और कौन सी आपत्यां थी उनकी आये देखते हैं पहला काव और नाठक भाव सुट्पन होते हैं तरक से नहीं मतब काव और नाठक का जन्म भावन 스श होता है इमोशन से होता है है तरक या लाजिक से नहीं होता बहो पर अधारायशनल होने के काणड का जायो कोई स्थान नहीं रहता इसलिवा अगराय है क्योंकि जब अगर भावना प्रधान होने के काड़ क्या है उसमें तरक का कोई स्थान नहीं है कोई लाजिक नहीं है इसने क्या लिखा इसलिए वह अग्राय है उसे ग्रहार नहीं किया जा सकता है दूसरा भाव प्रधान होने से काड़ भाव को ही जागरत करता है तरक को नहीं चूकि काड़ यह अनाटक भावना प्रधान है इसलिए वह हमारे तरक को जागरत नहीं करता है अर्थात्वा हृदय भाव को प्रभावित करता है ऐसी रचनाय हमारी भावनाओं को प्रभावि इसी कर्णा, उसमें कोई सत्यता का आंस नहीं रहता है, और शीव, हमको यह नहीं पता चल पाता है, कि वह कल्याण कारी है कि नहीं, क्योंकि सिर्फ इमोशेंश को जगाता है, भावा तिरेक सयम और संतुलन को भी बाधिद करता है, मतलब जब भाव की अधिक्ता हो जाती है, भावना या e emotions के दिखता हो जाती है तब हमारे जीवन में सयम नहीं रह जाता है और वहा हमारे जीवन के सयम को भी बाधित करता है यह कोई व्यद्जी बहुत ज्यादा emotional है और अपने अलाजी के अपने तरक का इस्तिमाल नहीं करता है, तो इससे क्या होता है, जीवन में संतुलन नहीं रह जाता, वास्तो में जो बुद्धी है, जो तरक है और हीदा है, जो विचार, जो भावना हैं, उन दोनों का सम्मझबाइ होना चाहिए, यह इस्तिदी ब्यक्ति को नेकेवल दुर्बल में आशक्त बनाती है अपी तो उसे कुमारक की और अग्रसर करती है चूंकि ऐसा साहित देखेवर भावना को जागरित करता है जिसमें तरक का कोई स्थान नहीं है तो यह बैक्ति को बहुत दूर्बल बनाता है कामजोर बनाता है थोड़ी सी परसानी आएगी तो करना होगा और कवियों को राज्य से निकाल देना होगा इसलिए जब आदर से राज्य की जब कल्पना करते हैं तब उनका कहते हैं कि ऐसे कवियों के लिए मेरे राज्य में कोई स्थान नहीं है उन्हें निकाल देना चाहिए राज्य से उनकी कविता का बहिश्कार करना च जैसे यदिक होई कलाकार दिरंतर किसी खल पात्र का अनुकरण करता है तो ऐसे अभिनेता दिर दिर स्वैम भी बुरे हो जाते हैं तो इनका भी वाईसी कहना है कि लगातार आप यदि एक ही प्रकार के चरित्रों का निर्वान कर रहे हैं पात्र को अभिनीत कर रहे हैं उनके किर्दारों को निभा रहे हैं तब उस पात्र की जो बुराईया है वो आपके अंदर आ जेंगे जैसे शक्ति का पूराण हमें सब खल पात्र का अनुकरण करते हैं तो उनके जिवन में बुराईया आ जानी चाहिए ऐसा प्लेटों कमान नाटको में अबद्रता मस्करापन आदी देखने सुनने से दर्शक और सोधा के में में निक्रिष्ट भावदित होते हैं इससे अनुशासन में कमी आती है वो कावे और नाटक की बुराईयां गिना रहे हैं वो कहते हैं कि यह दि कोई ट्रेजीक नाटक देखते हैं जिसम इनके अनुशासन की कमी आती है उनका कहना है कि हम इनको देखकर इनसे प्रेरित होते हैं प्लेत करंसे होमर हमर कि कावे में हम बेचरे नायाक को एक लम्बे कथन में अपना आस्चोख प्रदर्सित करते हुए रोते हुए और पनी छाती पीटते हुए पाते हैं. फमर के कि हम आम जिन्दगी में इस तरह रोते पीडता नहीं है अपनी भावनाओं को अव्यक्त नहीं करते सब के सामने अपने दुख को अपने तक रखते हैं अपनी पीड़ा को स्वयम तक ही रखते हैं समाजी कुरुप से उसका प्रदर्शन नहीं करते क्योंकि हमें विवेक बु लुप्त हो जाता है उनका यह माना है कि उस समय नाटक जो अभिनीत किया रहे थे लगते थे इस से नाटकों को वह लुप्त हो जाती है पांच वह व्यक्ति जीवन में काम करें अलके पन से आसंगत हैं आशा नहीं हो सकता है कोई व्यक्ति अपने जीवन में बहुत कम वीर हो और वहाँ पर नाटकों में जाकर कामेड़ी कर रहा है क्वाविनेता साथ है वहीजिद्रेजटी और और वियुसे अभिनेता ये संभव नहीं क्योंकि दोनों भिंद्र प्रकार या अभिनेता नहीं कि वह मनना है मतलब वे काव और नाटक की बुराईयां वता रहे हैं क्या कि उसमें कमी है नाटक का लोग पृता आरजित करने के लिए हलके और ओचे भाव का ही चित्रा प्रसंद करते हैं इससे समाद में हलका पन और ओचे पन का प्रसार होता है जिए पर टी आरपी है यह आपने देखाऊगा न्यूस चैनल में टी आरपी बटर ने के लिए किसी भी प्रकार का न्यूस चला देते हैं वो जिसमें कोई सचाही नहीं होती और वैसे नाटक कर नाटक कर क्या करते हैं लोग पृता आजित करने के लिए बहुत ही बेकार टाइप के चीड़ों को लेकर आते ह जिसमें असलीलता होती है ओचापन होता है अबदरता होती है ऐसे भावों का चितरन प्वसंद करते हैं ताकि उनका टी आरपी बड़े इसे समाई में हलका पन और ओच्छेपन का प्रसार होता है सात्वा होमर की कावियों इलियड और ओडीसी में जीन देवताओं का चरितर चित्रण किया गया है वह भी असत्य है और अनुचित भी उससे ना तो उसमें ना तो देवों का चरितर आदर्स है दावीरों का उनसे मनुस्यों को कोई सत्रेणा नहीं मिलती सत्रेणा नहीं होती है इसलिए हमर का में वंडिक देवайте में कोई इस्ταण के सत्रेणा नहीं मिलना चाहिए बहले ही उनका कोई अन्युक्ती मुलक या कालपनी करतौ बहले ही हुमर ने एक काल्पनिक रुप से देवों का वर्णन किया है देवी देवताओं का इुलेक haven की क्योंकि प्रेच अच्छी प्रेच्पल्णा िलती इसलिए क्योंकि बालक हैं जो बच्चे हैं वे देखते हैं कि देवी देवतां को देख रहे हैं कि उनका चित्रण अच्छे से नहीं हुआ है लेकिन वो देवी देवता हैं तो यह नहीं समझ पाते कि यह जो काव्य है इसमें जो इनका चित्रण है या कालपनिक है और वास्तिक जिवन से उनक के सामने गलत आदर्स उपस्तित होगा प्रेटो का यह मानना है कि होमर ने इलियर और ओडेसी में भले कालपनिक रूप से देवों का युद्ध दिखा है लेकिन जो छोटे बच्चे हैं जिनका मस्तिस परिपक्व नहीं है वह यह तो नहीं समझ पाएंगा कि यह कालपनिक य दुनिया है वो तो यही समझेंगे कि यही वास्तित दुनिया है तो जब भगवान या देव आपस में युद्ध करते हैं आपस में लड़ाई करते हैं यह सही है तो हम भी लड़ाई करेंगे यह भी सही है तो बच्चों के सामने गलत आदर्स उपस्तित होता होगा इतिहा पुराणों में अन्योक्ति परक्ष या कालपनी धंक से वरनी देव युद्धों के दुस प्रभाव को ध्यान में रख करी तुलसिधास में जहां आवसर मिला वहां देवों के निंदा की हमारी तिहास पुराण में जो अन्यक्ति प्रक्य कालपनी ढंग से देवी देवताओं का यूद्ध दिखाया गया है इसी को ध्यान में रख करी तुलसिदास जी ने कहा है और देवों के निंदा की है यह था उच निवास नीच कर्तूती देखी न सकही पराई विबूती तुलसिदास जी ने कहा है इंद्र की उपमा में तुलसिदास ने कवे को प्रसुत किया है काग समान पाक रिपुनीती तुलसिदास ने ऐसा लिखा हुआ है इन्ही सब्चिनों को देखकर प्लेटों का कतन है कि होमर और हैसियाड के कावियों में ऐसे इस्तलाए है जो पाठकों और सुदाओं के मन में भायुत पन करते है इसलिए उन्हें वीर और सासी के बदले भीरू और कापुरूस मतलब कायर मनाते है जबकि कावय ऐसा होना चाहिए जो नव्यूकों में सवर्य और पराक्रम की भावना का संचार करें मतलब हुमर और हैसियाड ने कुछ कविताएं ऐसी लिखी है जिनमें कई ऐसे इस्तलाएं हैं जिनको पढ़ कर या सुन कर लोग बहुत ही डर्पोक हो जाते हैं जबकि कावय कैसा होना चाहिए वीर्रत से भरपूर होना चाहिए जो नव्यूकों में सवर्य और पराक्रम की भावना का संचार करें कावय ऐसा होना चाहिए प्रेटों का कहाना है कि जिन कहानियों को मैं हानी प्रत मानता हूँ बिकार मानता हूँ हानी प्रत मानता हूँ, उनका आगोड़ है असत्य कथन या कालपनिक कथन, कालपनिक कथन देवों और मनुश्यों के लिए हे होता है, ग्रिणित होता है, तो कहते हैं मैं उन कहानियों को भी हानी प्रत मानता हूँ, जो पुरी तरसे कालपनिक होते हैं, असत्य कथन होते हैं है कि गलत बाते में बता ही जाती है मैं उनका विरोद करता हूं क्योंकि यह भगवान के लिए जया मनुश्यों के लिए गड़ित है है कि प्लेटों के उपरीत मन्तमियों को देखकर जरा भी संदय निहीं होता, कि ब diff पुरूता मतब डरपोक पन, डरपोक होना, निरभलता और अनितिकता का संचार करता है। जह उन्हें सत्य से हटाकर असत्य और अशिव, अशिव मतब अकल्यारकारी हानिकर की और ले जाता है। लेगिन प्लेटों किसी उसी कावे और नाटक के विरोध करते हैं जो नागरिकों में नागरिकों को डरफोक बनाता है निरबल बनाता है उन्हें अनातिकता पैदा करता है और उसे सत्य से हटाकर अकल्यानकारी शक्तियों के वर प्रेरिद करता है और सत्य के वर प्रेरिद कर प्लेटो का निशेद भी असाधारण था और वे अपने निशेद में भी महान थे प्लेटो इतने महान दार्शनिक थे कि उनके सिद्धानत आज भी हमारे जीवर में कहीं कहीं बहुत ही महत्पुन प्रतीत होते हैं हमको तो बहुत ही असाधारण थे उनके विचार भी असाध कविता का इतना घोर विरोधी होने के बाद भी वे कावे के बहुत ज्यादा प्रेमी थे और कवी रिदय से संपन थे इसी लिए उन्हें जो समवाद लिखे हैं जो डालाक्स उन्हें लिखे हैं वे भी कवित तुस्ते अनुपराडित हैं उनको पढ़ने से हमें ऐसा प्रतित होता है जैसे हम कोई कविता पढ़ रहे हैं प्लेटो राजे में सत्य सदाचार और न्याय की प्रतिष्ठा करना चाहता था इसी आदर सराजय की परिकलबना के संदर में कविता पर विचार करते हुए उसने इस बात पर बल दिया कि कविता मनवरेंजन मात्र की वस्तु नह करें बलकि समाज के मंगल के विधान करें गृजकत यह सवाना सुखाय लिखते थे लेकिन वह यह भी चाहता है कि कविता है लोग प्लेटो भी मंतने है इस प्रकार प्लेटो वस्तुता काविया नाटा का नितान्त विरोधी नहीं था और ना सच्चे कवियों को राजे से बाहर करने के अपौक्ष में था वा केवल उसी कला की निंदा करता है जो अपने करतेवे को या तो समझती नहीं या गराद समझती है तो इस प्रकार हम कर सकते ही प्लेटो सभी प्रकार के काविया सभी प्रकार के नाटा की विरोधी नहीं थे जिसमें सत्यम शिवम और सुंदरम का समनवाय है उस काविया नाटा को पसंद करते थे अपने राजे में इस्थान देना चाहते थे लेकिन सिर्फ उसी कलाक की वह मिंदा करते थे जो अपने करतवे को नहीं समझती या गलत समझती है अपने दिती कोटी के आदर सगर राज में सेकंड बेस्ट इस्टेट में वहावन कुछ सर्तों के साथ रास्दी टेजडी को भी स्विकार करता है और उस कामदी मदब कामेडिक के पक्ष में भी है जिसमें ऐसे वक्तियों का चितरण किया जाता है जिनें हम अच्छा नहीं समझते कुल मिलाकर उसकी कलात्मा कुद्पिष्टिता के मुल्यांकन का मांदन सीव और सत्य की अनुकुलता है जिसमें अच्छे वक्तियों का चितरण किया जाये जो लोगों को उचितर मुल्यों की और प्रणीट करें समाज का कल्यान करें शुकरात के मुँझ से प्लेटों खलवाते हैं उनके गुरू हैं वो इस ग्रंथ में कहते हैं तीसरे पकार का उत्पाद उनका है जो कावे देवी से अविष्ठ होते हैं कावे देवी कुमल और निर्मल आत्मों को अपने दिकार में लेकर उसमें उन्माद जगा कर प्रगीत गाना तता अन्य कविताओं को उत्पर्ण करती है प्रगीत कावे मतलब गाना किसी देवी सक्ती से प्रड़ीत अभी विष्ठ हो का लिखते हैं उनके मत अनुसार इश्वरी अनुकंपा के बिना कोई कवी नहीं हो सकता कावे रचना की प्रक्रिया का प्लेटो ने एक सुचिंतित कलात्मक प्रयात नहीं माना कविता उनके लिए शिल्प नहीं है इसके लिए क्या है सिर्फ एक ची चाहिए कि जो कावे की देवी है जो म्यूज है जिसको हम हिंदी में मा सरस्वती काते हैं वह किसी व्यक्ति को अपने अधिकार में लेकर उसे कवीता लिखवाती है सिर्फ उसे इश्वरी प्रयाणा से उद्भूत मानती है वह मानने कि कविता इश्वरी प्रयाणा से जन मलेती है प्रेटों के उपरित कथन से इस पस्ट है कि कवी में रचना प्रक्रिया की छमता का प्रादुर्भाव इश्वरी शक्ति के रूप में होता है, कलात्मक सिद्धी के रूप में नहीं है, जो कविता है वह सिर्फ इश्वर की प्रेणा है, इश्वर प्रदत यहाद जो है उत्पाद है और इसमें कलात्मक कोई कलाकार की कोई सिद्धी या कोई मूल्य नहीं है, कोई टेलेंट या प वास्तु करचीता या गायक स्वहम इश्वर हैं। कभी को कभीता का निमित मान कर प्लेटों ने उसे सभी दाइतों से मुक्ति देती है, लेकिन इसे कभी को क्या ऐख दय वा? प्लेटों का काना है। कभी ने जो भी लिखा है उसमें उसके कोई योगदान नहीं है इसलिए सभी प्रकार्गी जिम्मेदारियों से उसको उन्होंने मुक्ति प्रदान कर दी कहा जा सकता है कि स्रीज्यान छड़ में कभी पूर्णता अवास हो जाता है बेबस हो जाता है सिर्जान के छड़ों में वा सम्मोहन की आस्ता में राता है वा कविता के प्रती इस हद तक समर्पित हो जाता है कि कविता उसके द्वारा नहीं होती स्वयम फूर्ट पड़ती है कविता लिखने के समय में कभी सम्मोहन की आस्ता में होता है उन्मात के वस्ता में होता है तो उसे कुछ प्रयास करने के आज सकता नहीं होती कविता तो स्वाचा ही फूट पड़ती है अपने आप लिखी जाती है यहां तक ही विधा का चैन भी कभी के अधिकार में नहीं होता किस विधा में उसको लिखना है प्रगीत लिखना है, गाना लिखना है, महा कावे लिखना है, खंड कावे लिखना है, क्या लिखना है, यह वह उसके अधिकार में नहीं होता है, क्यों कि वह देवी के अधिकार में होता है, देवी के सम्मोहन में होता है, मूजेस की, कभी किस विधा में कावे रचना करेगा इसका निधार भी कावे देवी म्यूज करती है, कि इस विधा में वा कावे करेचना करेगा इसका निधार भी, इश्वरी शक्ति करती है, देवी करती है, जिसे म्यूज की संगया उन्होंने दिया है, और हम इसको हिंदी में या भारत में हम उसको मासरस्वती करते हैं, प्ले कुछ नहीं है. अब हमारी जो आपत्तियां है जो अलोचक है उनकी जो आपत्ति क्या है वो इससे सहमत नहीं है प्लेटो के इस दिरिशकोंट से सहमत नहीं है कावे रचना में इस्वरी प्रेणा इस सब कुछ नहीं है कभी के सचेत कलात्मक योगदान कभी परयाप्त मत लिए इस्वरी प्रणा जरूर होती होगी लेकिन जो कभी है वो जो अभ्यास करता है वो विविन प्रकार की किताबों को पढ़ता है खुद मेहनत करता है इसका भी योगदान कम नहीं है विशह के चैन से लेकर रटना के समाप्ति तक कभी का कलात्मक प्रयाद जागरुकत था सक्री रहता है और इसलिए कोई कावे उत्कृष्ट और कोई निकृष्ट होता है यदि सभी कावे इस्वर की प्रयादा से लिखे जाता है इस्वर ही उनको लिखता है या लिखवाता तब क्या होता है सभी कावे उत्क्रिष्ट होता, लेकिन ऐसा नहीं है, कुछ कावे उत्क्रिष्ट होते हैं, कुछ कावे निक्रिष्ट होते हैं, कुछ अच्छे होते हैं, कुछ बुरे होते हैं, इसका मतलब यह कभी का योगदान है, इसको हम, कभी के योगदान की हम उपेक्षा नहीं कर सक तो यह हमारी अपतिया है अरचकों के अपतिया की ठीक है यदि कावय का निर्माड कावय का स्रीजन इस Change प्रैंडा से कवी को क्यों निकालना चाहता है अपने देश से अपने राजे से वह क्यों कवी की रचना की तब वह उसे अपने आदर से राजे से क्यों निकालना चाहता है अधा प्लेटों की यह मान्यता अपने देश की रचनाओं के संब्द में ठीक हो सकती है किन्त सारभौम सिध्धान के रूप में इसे स्विकार करना संभव नहीं है तो जब प्लेटों की कावे रचन युनिवर्सल प्रिंस्पल के रूप में हम इसे लागू नहीं कर सकते इसे स्विकार नहीं कर सकते कभी के उनमाद आत्म इस्मृति आधि को भी केवल लाक्षनिक रूप में ही ग्रहन करना उचित है ना तो कभी को पागलपन का दवरा पढ़ता है ना इस पर भूच चरता है और ना वह हो सवास होता है मतलब ऐसा नहीं पागलपन का दवरा पढ़ता है और कभी कोई कभी बन जाता है ऐसा नहीं है यह सब कहने का अर्थ इतना ही है कि सर्जन के छड़ों में कभी का मन सर्वता एकागर होता है और ताथ एक प्रकार से वह आत्मलीन हो जाता है मतलब जब कोई कभी स्रिजन करता है कोई कविता लिखता है तो वह देश दुनिया से कड़ जाता है और वह एकदम एकागर चीत हो कर कविता को लिखता है अपने स्वयम समोहन के वस्ता में होता है प्लेटो कभी के पागलपन आविश्टता आदी के द्वारा इसी चीत की एकागरता को वजाकर करना चाहता है तो तो प्लेटो के अन्सार कावेही का तातफर ऊंत उप्देश काया रचना की ऊंतित्परणा शक्ती है वह कौन bitक है जो यह मुख्यda क्लेश क्या है क्वेह कावे लेखरन का मुख्य उद्देश क्या चिर्क्त रखत शुक्षा दे वरन आत्मा में जो कुछ सर्वत्तम तत्व सुप्ता वास्थ में पढ़ा है उसे जाग्रत कर पाथकों को सही मार्ग का बौद कराए उनका यह भी मानना है कि कविता को सिक्षक ही नहीं हो जाना चाहिए कि हमेशा सिक्षा ही देते रहे वास्तों में मनुष्यक पढ़ा हुआ है। उसको जाग्रत करें और पाठकों को सही क्या है।eled कि आपने क्या सरवस्रेश्छ है। उसे बाहर लेकर रह यह कवीता कारिया。 उसका मत्त है किrzy के लिए नी नीति के सिक्षा नहीं देता, यह काम तो निती शास्त्र का है, इसके बावजूद भी वह निती शास्त्र का इस्थान नहीं ले सकता, क्योंकि जो काम निती शास्त्र का है, वह निती शास्त्र ही करेगा, कविता नहीं करेगी, बताब उसके ज्यादा महत्त्र पूर्ण नहीं दे र बहुत कराता है जीवन जो मुल्या है उनका बहुत कराता है भारती मत में कांता समीत उपदेश नहीं देता वरन वह अपने प्रभाव से पाठक में ऐसा ज्ञान जागरत कर देता है कि वह स्वयम अपना हित समझ सकता है मतलब काव शिक्षक के रुप में प्रत्यक्ष रुप से किसी को उपदेश नहीं देता लेकिन किसी कविता को पाठक को या पता चलाता है कि उसके लिए क्या सही है और क्या गलत है और वह अपना हित अनहित समझ सकता है कावे का विशा क्या होना चाहिए। करें जिसमें देवताओं यह उनकी चरित्र में क्या द्रीड़ता है क्या छीडा है उसका ही उच्छाई है इस कावे की शक्ति क्या होने चाहिए कावे की शक्ति क्या होगी प्लेटो के समकाले नियां मानते थे कि त्राफदी त्रासदी मतलब ट्रेजडी और कामदी कामेडी कावे से जनकी शक्तियां अलग अलग होती हैं प्लेटो के समय में जो द्वान थे जो दर्सनिक थे उनका काना ह कि तरास्दी की कावई शक्ति अलग होगी और कामेडी की कावई शक्ति अलग होगी किन्त प्लेटों नहीं है माना कि कभी की विबिन शक्तियां मूलता है एक है लेकिन प्लेटों का यकान है कि कावई शक्ति सिर्फ यकी होती है मूलता है एकी होती है अर्थाद कवी की शक्ति एक होती है और वह अविभाज होती है जो कामदी मतलब सुखांत कामेडी लिख सकता है वह तराजदी या दुकान ट्रेजडी भी लिख सकता है मतलब प्लेटों का मानना है कि कावे शक्ति के वल एक प्रकार की होती है जो कभी कॉमेडी लिख सकता है मतलब कामदी लिख सकता है सुखांत लिख सकता है वह ये ट्रेजडी भी लिख सकता है दुखांत नाटक भी लिख सकता है कॉमेडी मतलब सुखांत नाटक ट्रेजडी म मतलब दुखान तनाटक हिंदी में तुलसी और प्रसाद ऐसे साहित्यकार माने जाएंगे मतलब हिंदी में तुलसी दास और जयसंकर प्रसाद ऐसा ही साहित्यकार हैं जो कॉमेडी भी लिख सकते हैं ट्रेडी भी लिख सकते हैं किन्तो सभी साहित्यकारों की शक्ति में या सा चित्रकार, चित्रकार, गीत्कार लेखक, संगीत्कार, गयाक सब कुछ था, एक ही, गुटर है कि प्रेम चंद महा कवे लिख सके, प्रेम चंद महा कवे कि राचन नहीं कि, अब कावे हेतु, कावे हेतु का अर्थ है कारण, कवी में कावे प्रड़यन की सामार्थ उत्पन करने वाले साधनों को कावे हेतु या कारण कारण कहा जाता है, प्लेटों के अनुसार कावे सरिजन के तीन हेतु है, प्राकृतिक शक्ति, आवशक नीमों का ज्यान और अभ्यास, प्राकृतिक शक्ति मतब दैवी शक्ति होना चाहिए, और जरुरी नियम करून का ज्यान होना चाहिए, वैकरण वगरा का, तो उनका कहाना है कि यह तीन कावए अंगे इनमें सर पमग स्क्ति मतलब कोई को नवे प्रहुवी शक्ति होनी चाहिए उन्होंने सर्वाधिक महत्व प्रदान किया और अंत मं अभ्यास के बहुत जाःत्य जिणनी है उसको उन्होंने आकर इष्थान दिया है भारती आचारे उन्हों प्रेटो रहा है अभी मत्त्ता कि कवी को मनीश्यों के पुरी प्रकृति का बोध होना चाहिए जो कवी है उसको मनुश्यों के प्रकृति का उनके जो मनविक ज्ञान का भी उनका पूरा बोध होना चाहिए जैसे अचारे भामा के अनुसार प्रतिभा, वित्पति और अभ्यास तीन कावे हैतु है इसको हम लोग अभी संस्कृत जब कावे शास पढ़ देखता था किकला नैतिक मुल्यों पर खरी उतरती है कि निएश क्या उप्योग है क्या वह समाज क्लिए राष्टे के लिए क्लिए वह उप्योग के कि प्लेटो के इसार कावे कितने प्रकार के होते हैं अनुकरनात्मक जिसको बोलते हैं प्रहासन और दुखानतक नाटक वर्ण अत्मक इसको इनरे टीर हम नाम दिया जिसको प्रगीत बोलते हैं मतलब गाना इसका माधूर्य और भाषा, कवे की भाष रहीं होनी चाहिए? मतलब जैसे हम उनके जैसे जैसे शंकर पर उनके व्यक्तित होता है एक जैसा अनशार का कवी का जैसा होगा उसे के अनसार का कवी होगा मतलब कवी का कव्यक्थित है वह उसके कावे की शैली में परिलक्षित होता है दिखाई देता है और अपना रहा इस सब्धदों के जो अपने आश्यक्ता के हिसाब से अलग अलग प्रकार के वर्णों का प्रयोक किया दा सकता है दंडी वावंत आदी भारती आचरों ने भी इन गुड़ों की प्रयापती विचना किये इन गुड़ों को हम पढ़ेंगे बाद में भारती कावश शास्त्र के अंतरकत सच्चे समिच्चक के लिए साहस का भी होना आश्यक है, क्योंकि इसके भाव में वह चाह कर भी सच्ची बात नहीं का पाए वह सासी भी होना चाहिए, उसके विचार द्रिड होने चाहिए, यदि वह सासी नहीं रहेगा, तो वह सही बात हमारे सामने नहीं ला पाएगा, किसी काव्य या किसी नाटक की समिक्षा सही धंक से नहीं कर पाएगा, उसके गुर्दोष्ट का विवेचन नहीं कर पाएगा, यदि वाइस हासी नहीं है तो गला सील्प का ग्यान कला की जो सील्प है उसके समझ में कला कार को क्या कई ग्यान होना चाहिए प्लेटों का मत है कि किसी भी कलाकार को, चाहे वह चित्रकार हो, या ग्री निर्माता हो, या कभी हो, उसे अपनी सामगरी का चुनाओ और उप्योग बिना समझे बुझे नहीं करना चाहिए, बतलब उसको अपनी सामगरी का चैन सोच समझ कर करना चाहिए, चाहे कोई कलाकार है चाह कोई चितरकार है घर का निर्मार्ड करने वाला वह जी सामगरी का चेन कर रहा है कला के लिए तो सोच समझ कर करना चाहिए सच्चे कला का बराबर यही प्रहत्र रहता है कि उसकी रचना को एक निश्वित प्रभावपूर्ण स्वरूप मिले इसलिए इसे कला शिल्प की पुरी जानकारी होनी चाहिए, प्रत्यक कलाकार ये फनकार ये चाहता है कि उसकी कला क्या है, बहुत ही महान हो, उत्क्रिष्ट हो, इसलिए उसको कला के शिल्प की पुरी जानकारी होना चाहिए, कलाकार को अध्ययन, मतब पढ़ कर और अभ्यास दोरा कला का ग्य चाहिए जिनमें संदर्य और लालित्य की समुची प्रकृति देखने की छमता हो तभी हमारे युग स्वस्त भूमी में निर्मल दिरिश्यों तथा मनोहर धनियों के बीचरा सकेंगे और प्रत्यक वस्तु में अच्छा ही देख सकेंगे मतलग जैसे कि किट्स कहते हैं कि beauty lies in the आईजा भी order सुंदर्ता देखने वालों के आँखों में नहीं तो होती है तो जो कलाकार है उसको भी अपने आसपास उसका मन इतना निर्मल और सच होना चाहिए कि वह अपने आसपास संद्रेका दर्शन कर सके उस चीजों की अच्छायों को देख सके और उन्हें बाहर ल सबसे में देखते हैं अब रही कि यूगदान क्या है लेटो के गूर क्या है पलेटो के कुछ महतों विचार इस प्रकार हैं कावे के स्वरूप प्रयजन तत्हा प्रभाव allowed अनेक विचारों के प्रातिन तम उद्भावग फ्लेटों हैं प्लेटों ने बहुत सारे में कला और साहित्य का प्रयोजन एवां मुल्य उसकी समाजीक उपयोगिता है उन्होंने प्रत्यक कला को साहित्य को किस प्रकार देखा कि वह उसका उद्देश्य क्या होना चाहिए वह समाज के लिए उपयोगी होना चाहिए कि वह समाज के लिए उपयोगी है कि नहीं है तो प्लेटो और इस्वरी प्रेणा को कावे की रचना पक्रिये का अनिवारे साधन मांते हैं, विद्पत्ती अभ्यास आधी का महात उनकी द्रिष्टी में नितान गौड है, तो प्लेटो के अंसार जो इस्वर की जो प्रेणा है, उसी की प्रेणा से कावे का स्रिजन होता है, और विद्पत्ती या अभ्यास की भूमिका वहाँ पर बहुत ही कम है, यह एक बहुत महद्रपन सिधान उनके दिया है, विरेचन सिधान के संकेत भी उनके कत्रों में भी दिमान है, विरेचन जो सिधान थाम आगे पढ़ेंगे, अरस्तु का विरेचन सिधान, उसका संकेत भी प्लेटो ने दियाये, जर्म दियाये है उसको प्लेटो की तरखिकता प्रकर अभिमेंजना प्राण्जन तता शैलिए आकर सके, बहुत बहुत बहत्रिन तरीके से और तरख अपूप अप्ण। को स्थावित किया है प्लेटों के दोस्ट क्या है प्लेटों के क्या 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 कमी पाई गई प्लेटों ने कावेक और हिदय के व्यापर नहीं माना भाव या कल्पना के इस्थान पर अनुकरण को महत्त दिया है प्लेटों क्या है हिदय को ज्यादा महत्त नहीं देते वह तर राहतिकार है या कभी है उसमें कलाकारी भी होती है उसमें सर्जंद सिल्थ को político पूलते हैं कि सब अभी स्वरण की प्रिश्टी से मगए किला को सिर्फ समाज के लिएड़ की दिश्टी से दिख тобой अब संदर्य शास्त्र की दिष्टी से सही नहीं वास्तों में जब हम किसी कला की समिच्छा करते हैं कला की आलोचना करते हैं तब हम उसके संदर्य बहुत की दिष्टी से भी देखते हैं संदर्य शास्त्र की दिष्टी कोण से भी देखते हैं लेकिन उन्हें संदर्ता के स्थान पर कल्याण खो मतलब कल्याण को अधीक मत्व प्रदान कैया जो संद्र शास्ट्र के द्ष्टी से नहीं है प्लेटो ने दरसन और कावे के शाष्वत विरोध की बात कहिया है जबकि दरसन और कावे लोचन एक-दूसरे के विरोधी नहीं पूरत है प्लेटों का जो हमाना है जो दर्सन है वो कावे से स्त्रेश्ट है और इन दोनों में हमेशा विरोध है लेकिन दर्सन और कावे की अलोचना जो है वास्तों में एक दूसरे के विरोध ही नहीं है बलकि एक दूसरे के पूरक है प्लेटों ने कलाव ईश्यक विवेचन में पर्याप को नुरुकती है कि इन तो यहां लेखा की मर्जी से नहीं है तो मुझे लगता है कि आपने कावे सिधान को भली बाती समझ गिया होगा और यदि मेरा आज का एपीजोड अच्छा लगा होगा तब मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को दबाना ना पुलें ताकि मैं प्रतेक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें साथ ही कमेंट बाक्स में कमेंट लिक कर जरू बताएं कि मेरा यह प्रयास आप लोगों को कैसा लग रहा है, धन्यवाद